आज कासी की धर्ती पर सद्गुरो पोजसंत्र अविदाजी महराज की 627 वी पावन जेनती समारों की आविजन में हमारे देश के सश्वी प्रधान मंत्री जी का आगमन हुआ है मैं इस उसर पर प्रधेश भास्यों की ओर से आज़निय प्रधान मंत्री जी का हिर्दै से स्वागत करता हूँ अविनन्दन करता हूँ अब यह आज़निय प्रधान मंत्री जी के करकमनों से पोजय संतर सब्गरो रविताजी महराज की इस भव्य प्रतिमा का लोकारपन का कारिक्रम संपन हुआ है इस औसर पर प्रधान मंत्री जी के करकमनों से अभी बहुत सारे कारिक्रमों का लोकारपन और सिनान्यास का कारिक्रम आयुजित होना है मैं गरिम रूप से सद्गुरूप पोजय संतर अविताजी महराज के सरीयनियाईयों को भक्तों को कासी वासियों को आप सब को इस औसर पर हिरते से बढ़ाई देता हो आप सब के प्रतियपनी सुप कामनाई भी देता हो आज हम सीर गोवर्दन पुर में आते हैं तो यहाँ पर हम लोगों को एक नया स्वरूप कासी की ही तरज पर देखने को मिलता है आज से दस बस पहले यह एक कल्पना थी बिवाद थे यह जो यहाँ पर समागम होता है इतना बहुते समागम जगे नहीं मिल पाती थी सड के संक्री थी लेकिन हम सब अवाली हैं आज़र यह प्रणानमंत्री जी के जिनकी दूर दर्सिता जिनका मार्ग दर्सन और जिनके नित्रत्त में आज सद्गरो पोच्यसंद रवितासी महराज का पावन तीर्थ एक वार नई भव्यता के साथ नई दिव्यता के साथ चमकतावा दिखाई दे रहा है और सत्मुच इसके लिए आप सब को हिर्दे से बढ़ाई अब यहापे सद्गुलू के संग्राले का भी सदान्यास का कारेकर्म प्रणानमंत्री जी के करकमनों से होने जारा है आप देखना कितनी बड़ी प्राचीन विरासत को यह विरासत जब अगले तीन वर्ष के अंदर ही यहाँ पे यह संग्रत सद्गुलू की साथे छैसोवी जेयंती कारेकर्म को मनाएगा तब एक भग बेस्मारक भी जहाँ पर आपको संग्रालय के रूप में देखने को प्राप्त होगा सवबाइक रूप से आपने रेखा होगा है देश 1947 में आजाद हुआ आजादी के पहले भी बोलने के लिए तो बहुत सारे लोग भोशनाई करते थे लेकिन सत्मुष क्या कारे हो पाया था लेकिन आज सही माइने में कोई कारे करना है किसी ने जगत गुरू रामानंद जी की सिक्साओं का सत्गुरू रविताजी माराज की सिक्साओं का अनुसर्ण करके ब्यावारिक धातामर रुतारने का कारे किया है नरेंद्र मोदीजी का जगत्गुरु रामानंदाच रामानंजी ने यही तो बात कही थी कि जाती पाती पूछे नहीं कोई हरी को भजे सोहरी का होई और यह आज हम सब को देखने को मिला है समाज में सब का साथ और सब के दिकास का यह मंत्र पुरे देश के अंदर हर उस गवीद को जिसके पास सिर ढखने के लिए छट नहीं है मकान मिला है जिस गवीद के पास सोचाले नहीं है उसको सोचाले मिला है पांच लाख रुपे के आजिसमान भारत की गारंटी मिल लए है और जीवन की वे सभी आउशक्ताओं की पूर्ती करने के साथ ही यहाँ पे जो भी सांपला जी कह रहे थे बावा साथ भीमराम बेट कर से जुड़ेवे पंचित पीर्तों को जो सम्मान दिलाने का कारे सोतंडरो हारत के अंदर किया गया यहाँ भी अद्वुद कारे बैरी बारवा है आजने प्रनानमंत्री जी इसके लिए पुरा समाज और पुरा देश आपके प्रती आभार वेक्ति करता है आपका लंदन करता है और कासी की धर्ती में तो आपने जो नहीं पेड़ा दी है कासी की धर्ती की मातिन से देश और दुनिया को वद्वुद है एक नई मिसाल है